सो हेलो ट्रेडर, कैसे हैं आप सभी? सो, काफी ट्रेडर का क्वेश्चन होता है कि हम option Chain को देखकर option Chain को देखकर एक्यूरेट बिल्कुल सही Call Put कैसे ले सकते हैं। उसके हम, अंदर हम सही Entry और Exit भी ऐड करने वाले हैं। यानी अगर हम सही Call या सही Put लेंगे तो हमारी Entry भी Exit मतलब Entry होगी वो बिल्कुल सही होगी। तो ये हम option Chain को देखकर कैसे कर सकते हैं। और देखो option Chain से ही हमें सपोर्ट रेसिस्टेंस पता चलता है, क्योंकि मार्केट option Chain के ही थ्रू चलता है। अब जो ट्रेडर option Chain को नहीं समझ पाता है या नहीं समझा है अभी तक, या उसको कोई डाउट है कि नहीं यार option Chain से मार्केट नहीं चल सकता, तो मैं उसका डाउट क्लियर कर देता हूं। क्योंकि देखो option Chain से ही सपोर्ट रेसिस्टेंस बनता है। जहां पर सपोर्ट होगा चार्ट पर, जहां कहीं पर भी चार्ट पर सपोर्ट और रेसिस्टेंस होगा, वहां पर आप option Chain पर जाकर देखना, उस स्ट्राइक प्राइस पर जाकर देखना, लाइक बीस हजार मान के बीस हजार स्ट्राइक प्राइस है निफ्टी फिफ्टी का, तो वहां पर मान के चलो एक सपोर्ट है, तो वहां पर आप option Chain पर जाकर देखना कि इस स्ट्राइक प्राइस पर रेसिस्टेंस क्यों है। वहां पर आपको Call ओआई, जो Call ओआई होगा वो ज्यादा मिलेगा Put ओआई के कंपेयर में बीस हजार के स्ट्राइक प्राइस पर। ये बात आप जाकर देख लेना। सो option Chain के थ्रू ही मार्केट सपोर्ट रेसिस्टेंस बनाती है, क्रिएट करती है, क्योंकि जो सेलर होते हैं उनके थ्रू ही मार्केट चलती है, बाइंग और सेलिंग, सेलिंग के थ्रू ही मार्केट चलती है। सो समझने की कोशिश करिए, जितना जल्दी आप समझ जाएंगे उतनी जल्दी आप मार्केट में जो है प्रॉफिट करने के लिए, अ, कैपेबल हो जाएंगे, क्योंकि समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। बिना समझे आप कुछ नहीं कर पाएंगे। लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, आप मेरी वीडियो में आए एंड आपको बिल्कुल ऐसा करके भेजूंगा <laughs> जैसे कि आप option Chain को ऐसा समझोगे, अरे यार ये तो बाएं हाथ का खेल है, इसको एनालिसिस करना और इसको एनालिसिस करके Call Put निर्धारित करना, सही बिल्कुल एक्यूरेट बाय करना, Exit करना, ये सारी चीजें आपको पता चल जाएगी। तो आइए क्यों देर करते हैं एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। काफी, अम, डीमैट अकाउंट भी आप ओपन कर सकते हैं, Angel One, Groww, जो भी आप चाहते हैं एक बार चेकआउट कर लीजिएगा डिस्क्रिप्शन को। तो चलते हैं, सबसे पहले देखो हमारे लिए Call और Put बाय करना बिल्कुल सही तब होता है जब हमें पता हो कि मार्केट यहां से गिरने वाला है, यहां से उठने वाला है, सारी चीजें हमें पता होती है। लेकिन उसके अंदर एक चीज काम करती है, वो काम करती है ओआई। ओआई ही आपको बताएगा कि कहां से मार्केट उठेगा, कहां से मार्केट गिरेगा, जो भी ये सारी चीजें ओआई बता देता है। देखो आपके अंदर थोड़ा सा वो हो कि price action, price action, so price जो एक्शन बनेगा, प्राइस एक्शन बनेगा, मार्केट स्विंग बनाएगा, मार्केट सपोर्ट बनाएगा, वो कैसे बनाएगा?
वो ओआई तो बनाएगा ना, वो सेलर ही तो बनाएगा ना, वो ओपन इंटरेस्ट जहां पर होगा ज्यादा, जिस स्ट्राइक प्राइस पर होगा वहीं से तो मार्केट घूमेगा ना। तो ओपन इंटरेस्ट यानी option chain, तो option chain खजाना है, समझने की कोशिश करिए जितनी जल्दी हो सके समझ जाइए option chain, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। एंड मैं आपको एक और इंफॉर्मेटिव चीज बताने वाला हूं, लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। सबसे पहले देखो, पीसीआर रेशियो हमारे लिए बहुत काम करता है। अगर हमको Entry लेनी है ना तो उसमें पीसीआर रेशियो बहुत मदद करता है। PCR ratio, put call ratio, total put OI, total call OI, इतना तो आप समझते होंगे, बेसिक से समझाने की कोशिश कर रहा हूं। प्रो ट्रेडर आप नहीं हो, क्यों? क्योंकि जो <laughs> यार प्रो ट्रेडर अगर आप बन जाते तो option chain थोड़ी ना सीखने आते। <laughs> आप मुझे खुद ही बताइए, आप बड़े ट्रेडर होते तो option chain सीखने आते। अरे नहीं यार, आप अभी बिगिनर्स हैं, ऐसा समझे अपने आप को। अगर आप अपने आप को थोड़ा सा बड़ा समझेंगे, मतलब समझना बुरी बात नहीं है, लेकिन अगर आप ऐसा सोचेंगे कि अभी मुझे बहुत सीखना है और सीखना है, तो आप और सीख कर नहीं पता कब बड़े ट्रेडर बन जाओगे। लेकिन आप ऐसा ही सोचोगे कि मैं बड़ा ट्रेडर हूं, मुझे सब कुछ आता है, तो सीख नहीं पाओगे। तो हरदम ये सोचने, अपने माइंडसेट रखे कि अभी यार मुझे कुछ आता ही नहीं है, कुछ सीखा ही नहीं है मैंने, तो ये माइंडसेट रखे और आगे बढ़ते रहे, ठीक है ना। तो कोई दिक्कत नहीं है। पीसीआर रेशियो, ये पीसीआर रेशियो है, ये बुलिश का पीसीआर रेशियो है, यानी मार्केट में जो अगले दिन मार्केट खुलेगा, जैसे कि कल सोमवार को, तो पीसीआर रेशियो हमें ये बता रहा है कि 90 से 95% मार्केट अभी बुलिश है। क्या बुलिश है मार्केट? क्योंकि Put ओआई हम देख रहे हैं तो यहाँ पर 31 लाख है और टोटल Call ओआई 23 लाख है। सो इस कंडीशन में हमारे लिए क्या सिचुएशन बनती है मार्केट में और किस स्ट्राइक प्राइस पर हम एक्यूरेट Call Put बाय कर सकते हैं। सो आइए option chain पर चलते हैं। Option chain पर यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ, निफ्टी बैंक मैं लेकर चलता हूँ। आप निफ्टी में भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, जिस भी इंडेक्स में आप trading करते हैं। ओके, सो यहाँ पर मैं ओआई पर क्लिक करता हूँ इधर। सो ओआई पर जैसे ही क्लिक करूंगा तो आपको तो पता है पीसीआर रेशियो एक से ज्यादा है, मतलब कि मार्केट बुलिश है। सो सबसे पहले आपको ये देखना है कि मार्केट जैसे कि कब, ये कब का डेटा है मैं आपको दिखाता हूँ, चार्ट पर लेके चलूंगा क्योंकि चार्ट पर आपको देखने को मिल सकता है, काफी चीजें आप सीख सकते हैं चार्ट पर। अभी देखो मैं आपको चार्ट पर लेके आ चुका हूँ, यहाँ पर ये चार्ट ओपन हो जाए तो आपको देखने को मिलेगा। हाँ, तो यहाँ पर ये 5 मिनट के टाइम फ्रेम में चार्ट है निफ्टी बैंक का। तो मैं बात करता हूँ यहाँ पर मार्केट गैप अप ओपन हुई। Okay, sorry sorry gap up नहीं, ओके ओके इधर का इधर का इधर का देखो, मार्केट यहाँ पर 5 तारीख को ओपन होती है, यहाँ पर देख सकते हो 5 तारीख को मार्केट ओपन होती है। एंड उसके बाद हम्म 5 तारीख को मार्केट ओपन होती है। मार्केट ओपन होने के बाद मार्केट यहां से सीधा बुलिश हो जाती है, यहां से मार्केट में बाइंग आ जाती है। कारण क्या है, कौन सा स्ट्राइक प्राइस है, 47,900 पर ऐसा क्या है कि मार्केट यहां से बुलिश हो गई। तो यहां पर सबसे पहले आपको जाके देखना पड़ेगा option chain में कि यहां पर ऐसा क्या है। और मार्केट ने काफी टाइम बिताया है इस रेसिस्टेंस के ऊपर, लेकिन मार्केट ने जैसे इसको ब्रेक ब्रेकआउट दिया, फिर उसके बाद इसको रिटेस्ट करने आई, रिटेस्ट करने के बाद फिर ऊपर गई, और ऊपर जाने के बाद मार्केट ने देखो कितनी भयंकर रैली बनाई है। रैली बनाई है ना, तो कहां से रैली बनी है, एक्यूरेट बिल्कुल सही स्ट्राइक प्राइस देखो, रैली जो बनी है वो इस स्ट्राइक प्राइस से बनी है 48,200 से। सो 48,200 पर जो Put ओआई है उसका ओआई अगर बढ़ा है, वहां पर ओआई ज्यादा है Call ओआई के कंपेयर में, तो मार्केट ऊपर जाएगा ही। और यहाँ पर इस कंडीशन में, इस सिचुएशन के हिसाब से हम अपनी Put Call कैसे बाय कर सकते हैं, आइए मैं आपको लेके चलता हूं। 48,200 से मार्केट बुलिश हुआ है, बहुत ज्यादा बुलिश हुआ है। तो 48,200 से मार्केट इसलिए बुलिश हुआ है क्योंकि यहाँ पर इसका ओआई काफी ज्यादा है, इधर का ओआई बहुत कम है, 47,000 है। तो कल के सिचुएशन में या फिर कभी भी आप वीडियो देख रहे हैं तो समझने की कोशिश करिएगा, मार्केट चाहे कैसे भी ओपन हो, मार्केट चाहे कैसे भी ओपन हो, लेकिन आज के दिन अगर मार्केट यहां से बुलिश हुआ है, यहां से मार्केट ने अपनी रैली बनाई है बाइंग, यहां से बायर ने बाय बाइंग की है और यहीं पर Put ओआई सबसे ज्यादा है, तो कभी भी मार्केट 48,200 पर आता है कल के दिन। आप कभी भी ये वीडियो देख रहे हो तो इसको अप्लाई कर सकते हो आप ओपन इंटरेस्ट को, ठीक है ना, जहां से मार्केट बुलिश हुई है तो देखना कि पहले किस स्ट्राइक प्राइस से बुलिश हुई है, 48,200 से बुलिश हुई है, और सीधा जो मार्केट ने टारगेट लगाया है 48,200 से, वो टारगेट कितना लगाया है मैं आपको दिखा देता हूं। सीधा 48,200 से मैं बात करता हूं, मार्केट ने सीधा जो मार्केट का हाई है आज के दिन हाई देख लेते हैं और पे क्लिक करके, जो मार्केट अब ओपन हुई थी ना 5 तारीख को, जो मार्केट का हाई है ना वो पांच सौ सत्तावन, लगभग 48,550 मान के चलते हैं। मतलब कि सीधी की कितनी मूवमेंट भाई साहब, ढाई सौ, तीन सौ, साढ़े तीन सौ पॉइंट की मूवमेंट आपको मिली है। तो इतनी खतरनाक यहाँ पर बाइंग आई है। तो कभी भी मार्केट इस स्ट्राइक प्राइस पर आएगा, कभी भी का नहीं, कल का ही ले लो आप। कल अगर मार्केट इस स्ट्राइक प्राइस पर इसके आसपास आता है तो आपके हिसाब से हमें यहाँ पर क्या करना चाहिए, आपके हिसाब से मुझे बताइए, यहाँ पर हमें Put बाय करना चाहिए या फिर हमें Call बाय करना चाहिए, क्योंकि मार्केट यहीं से बुलिश हो या इस स्ट्राइक प्राइस से बुलिश हुआ है। आपके हिसाब से देखो, मेरे हिसाब से तो यहाँ से Call बाय करना चाहिए, तो आपके हिसाब से भी Call ही बाय करना होगा, Put थोड़ी ना बाय करोगे यार। क्यों Put बाय क्यों करेंगे हम? यहाँ पर अच्छे से कंफर्मेशन आपको पहले ही मिली हुई है, क्योंकि अगर इस तरफ का ओआई ज्यादा है और यहीं से आज के दिन प्रीवियस डे आज से पहले यहीं से बाइंग आई है, तो कभी भी मार्केट रेसिस्टेंस को छूकर अगर यहां पर आती है तो यहां से हम Call बाय करना पसंद करेंगे। क्यों? क्योंकि यहां से मार्केट ऊपर की तरफ अपनी रैली दिखा सकती है, क्योंकि आज से पहले भी मार्केट ने यहीं से बुलिश, यहीं से अपनी रैली को दिखाया, यहीं से आरंभ किया था एक रैली। तो ये स्ट्राइक प्राइस काफी पावरफुल सपोर्ट है, ये सपोर्ट का काम करेगा। तो यहां पर हमें क्या लेना है, यहां पर हमें Call लेना है। अच्छी सी एक्यूरेसी जानने के लिए भाई साहब ये सपोर्ट है, सपोर्ट पर क्या करते हैं, Call बाय करते हैं। और आप बिल्कुल मतलब अच्छे से मतलब पिचानवे से नब्बे से पिचानवे परसेंट एक्यूरेसी अगर आप लेना चाहते हैं कि भाई यार मैं तो बिल्कुल कंफर्मेशन मिलेगी तभी करूंगा। कंफर्मेशन मिलने के लिए सबसे पहले आपको ओआई देखना है और उसके बाद मार्केट स्पॉट पर आती है, उसके बाद कोई अच्छा सा कैंडलस्टिक पैटर्न बन जाए, कोई बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न बन जाए, कोई हैमर बन जाए। सो उस कंडीशन में आपके पास दो पॉइंट होंगे, एक तो ओआई, सेकंड स्पॉट, तीन पॉइंट होंगे और थर्ड एक कैंडल बुलिश। तो तीनों जोड़कर आपको पता चलेगा कि मार्केट यहां से बाइंग आ सकती है मार्केट में। तो हमें इस टाइप प्राइस से कॉल बाय करना चाहिए। तो आपकी Entry हो गई यहां पर कॉल में। अब Exit कहां पर करना चाहिए ये भी तो आपको पता होना चाहिए ना। अब एक्यूरेट आपने कॉल तो बाय कर ली, लेकिन Exit कहां पर करना है ये भी तो हमें पता होना। ये भी आपको option chain ही बताएगा, ये भी आपको option chain ही बताएगा, ठीक है ना। ओके, अब हम चलते हैं चार्ट पर, क्योंकि चार्ट भी कुछ बताएगा और option chain भी कुछ बताएगा, दोनों को मिलाकर अच्छी सी एक्यूरेसी हमारी बन जाएगी। मार्केट 200 से उठना चालू हुआ था, 200 से उठना चालू हुआ था, स्विंग बनाया मार्केट ने, फिर से ये रिटेस्ट करने आया है इस लेवल को। रिटेस्ट करने के बाद फिर से यहां पर स्विंग बना बनाकर ऊपर चला गया। तो देखो जो मार्केट यहां से 200 से उठना चालू हुआ है मार्केट, तो मार्केट कई बार स्विंग बनाकर जाएगा, ऐसे तो जाएगा नहीं सीधा। मार्केट कभी भी जाता है तो इस तरीके से जाता है, जाता है ना। तो आपको ये देखना है कि जैसे कि 200 पर अगर मार्केट आता है 48,200 पर, तो इससे अगले स्ट्राइक प्राइस पर ओपन इंटरेस्ट कितना है कॉल ओआई का, जो कि मार्केट को रोकना चाहते हैं, जो कि गिराना चाहते हैं। आपको ये देखना है चार्ट पर, आपको ये देखना है। मान के चलो अगर मार्केट इस स्पॉट के आसपास 200 के आसपास 250 की रेंज में यहां पर आती है, तो मैं यहां पर कॉल बाय करूंगा, तो मेरा अगला टारगेट कहां तक होगा ये आपको पता होना चाहिए। अगला आपका रेसिस्टेंस कहां पर है। सीधी सी अगर मैं बात करूं, यहां पर मार्केट आती है तो अपना जो अगला रेसिस्टेंस है वो होने वाला है 500 का, क्योंकि ये एक साइकोलॉजी नंबर है और इसके ऊपर ही थोड़ा सा 550 पर रेसिस्टेंस है, क्योंकि इस पर प्रीवियस डे का हाई है। तो अगर आप यहां पर बाइंग करते हो तो आपको वहां पर Exit करना है, सिंपल। और ज्यादा एक्यूरेसी के लिए आप option chain पर जा सकते हो, क्योंकि अगर आप 200 पर बाय करोगे, 48,200 पर बाय करोगे कॉल प्राइस, कॉल की प्रीमियम प्राइस बाय करोगे, तो आप Exit कहां पर करोगे? और जो आपको कॉल बाय करनी है ना, वो इन द मनी में करनी है, एट द मनी में और इन द मनी में। आउट ऑफ द मनी में मत करना, कर लेना लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन लेकिन ज्यादा प्रीमियम प्राइस बढ़ेगा वो सिर्फ इन द मनी में ही बढ़ेगा, आउट ऑफ द मनी में नहीं बढ़े। बढ़े, मैं ये नहीं कह रहा कि नहीं बढ़ेगा, बढ़ेगा, लेकिन जहां पर 100% बढ़ना चाहिए, आउट ऑफ द मनी में 50% ही बढ़ेगा, ये सोचकर आपको चलना है। और आउट ऑफ द मनी आप ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इन द मनी काफी ज्यादा अच्छा होता है सब में, ठीक है ना। तो आपका जो अगला टारगेट मतलब रेसिस्टेंस होगा, जहां से मार्केट घूम सकती है, जहां से मार्केट ठहर सकती है, रिवर्सल कर सकती है, अपने आप को नीचे की तरफ घुमा सकती है, बेरिश हो सकती है, वो लेवल है अपना 48,500। क्यों? क्योंकि यहीं पर चार्ट में हमें देख रहे हैं कि मार्केट यहीं पर इसका रेसिस्टेंस है मार्केट का, और हमें option chain में भी दिख रहा है कि यहीं पर सबसे ज्यादा ओआई है। अब तक यहां पर देख लो सबसे ज्यादा ओआई कहां पर है, सिंपल है, सबसे ज्यादा ओआई भाई साहब 48,500 पर ही है। तो अपनी जो मूवमेंट मिलेगी वो मिलेगी 250 से 300 पॉइंट की, क्योंकि अगर आप 248 पर एक्यूरेट बाय नहीं करोगे, थोड़ा सा ऊपर जाने के बाद कोई कैंडलस्टिक पैटर्न आप दो अड़तालीस हजार दो सौ पचास पर बाय कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं, और आप सेल 500 पर एक्यूरेट नहीं करोगे, 450 पर कर दोगे, 100-150 पॉइंट तो आपके कहीं पर नहीं जाने वाले। समझ गए? रेसिस्टेंस आपका यही बनेगा क्योंकि सबसे ज्यादा कॉल ओआई यहीं पर है। और उसके बाद आपको Put बाय कब करना है, अब Put बाय कब करना है आपको पता है कि मार्केट में सबसे ज्यादा सेलिंग किस स्ट्राइक प्राइस से की जा रही है, और चार्ट पर भी रेसिस्टेंस उसी स्ट्राइक प्राइस पर बना है और सेलिंग भी उसी स्ट्राइक प्राइस पर हुई है। तो मिल गए ना दो, दो चीजें मिल गई, ओआई भी 500 पर ज्यादा है, और ओआई और, और बताओ मुझे और कहीं पर है नहीं है, 500 पर ही ज्यादा है। तो सिंपल है, 500 एक रेसिस्टेंस है जहां से मार्केट गिर सकती है। तो इस कंडीशन में अगर कभी भी आज के दिन मार्केट चला है तो आज के अगले दिन मार्केट, जैसे कि आज का हाई यहीं पर है, अगले दिन मार्केट अगर इसको ऊपर के ऊपर क्रॉस कर जाता है तो ये हमारे लिए फिर सपोर्ट का काम करेगा, रेसिस्टेंस का काम नहीं करेगा। अगर इस तरफ का ओआई बढ़ जाता है इसके कंपेयर में, तो ये मार्केट को नीचे तो नहीं आने देंगे, ये मार्केट को ऊपर के ऊपर ले जाएंगे, ऊपर के ऊपर ले जाएंगे। लेकिन फिर ऊपर ले जाने के बाद ऊपर से मार्केट घूमेगा कहां से, और जो भी है निफ्टी 50 का ऑल टाइम हाई चल रहा है, तो वो तो आपको option chain से ही पता चलेगा कि मार्केट का अगला रेसिस्टेंस कहां पर है। जो मार्केट का अगला रेसिस्टेंस बन रहा है अभी तक, और जो सबसे हाई लेवल के ओआई यहां पर मुझे दिख रहे हैं, वो दिख रहा है 49,000 पर, क्योंकि सबसे ज्यादा ओआई 49,000 पर ही है। बिल्कुल, तो कल मार्केट 49,000 को भी छू सकती है। क्यों? क्योंकि एक तो चार्ट पर अब तक का हाई जो ने-, बैंक निफ्टी का 650 के लगभग है, तो उसके बाद इससे ऊपर रेसिस्टेंस 49,000 ही मुझे दिख रहा है, क्योंकि सबसे ज्यादा हुआ यहीं पर है, तो यहां से मार्केट के गिरने के चांसेस रहेंगे। तो यहां पर हमें क्या बाय करना है, यहां पर हमें Put बाय करना है। कोई अच्छी सी बेरिश कैंडलस्टिक पैटर्न आपको दिख जाए, सेकंड, अच्छा सा कोई स्विंग दिख जाए ऊपर, रिवर्सल पैटर्न दिख जाए कि हाँ मार्केट अब यहाँ से रिवर्स कर सकती है, और ओआई भी आपको दिख रहा है स्ट्राइक प्राइस पर, तो यहाँ पर आपको Put बाय करना है। एक्यूरेट आपकी बाइंग हो गई ना, सही Entry आपकी हो गई ना, Exit कहाँ पर करना है Put, Exit वहीं पर करना है जहाँ से मार्केट उठा था आज के दिन, जहाँ से मार्केट लाइक मार्केट 500 पर ओपन हो गया, 500 पर ओपन होने के बाद मार्केट ऊपर आता है, ऊपर आता है, यहाँ पर आ जाता है मार्केट उनचास हजार पर। तो आपको जो साइकोलॉजी नंबर है ना वहाँ पर, वहाँ पर, वहाँ तक का टारगेट नहीं रखना आपको, इतना बड़ा टारगेट नहीं रखना आपको। आपको देखना है कि उससे पहले, इस स्ट्राइक प्राइस से पहले इधर का भी ओआई बढ़ा हुआ मिलेगा कल के दिन मार्केट में। क्यों? क्योंकि ये चाहेंगे थोड़ी कि मार्केट इतनी मुश्किल से तो हमें ऊपर भेजी है, अब वो मार्केट नीचे आएगी तो हमारा तो लॉस हो जाएगा। तो ये तो पूरी कोशिश करेंगे ना कि मार्केट को रोकने की, वो अड़तालीस हजार आठ सौ पर सेलिंग कर देंगे, अड़तालीस हजार सात सौ पर सेलिंग कर देंगे, यहाँ पर ओपन इंटरेस्ट बढ़ जाएगा। तो मार्केट अगर इधर से घूमेगा तो वो 500 तक ना ही जाकर वो 800 से रिवर्सल ले ले, ऊपर की तरफ मुड़ जाए, वो 700 से मुड़ जाए, वो आपको ओआई के थ्रू पता चलेगा, वो आपको चार्ट के थ्रू पता चलेगा, वो आपको कैंडलस्टिक पैटर्न के थ्रू पता चलेगा। पता चलेगा ना। आपको टारगेट बहुत छोटा रखना है। अगर आपको डेली पैसा कमाना है मार्केट से, डेली, और प्रॉफिट में रहना है, तो लालच को त्याग कर अपने टारगेट बनाइए और छोटा टारगेट बनाइए। दिन का 1000, दिन का 2000, अपनी कैपेबल के अनुसार, अपनी एजुकेशन के हिसाब से कि मैं कितना कमा सकता हूं, अभी मेरी कितनी कैपेसिटी है। एंड आसान भाषा में बोलूं तो बुरा मत मानना कि अभी मेरी औकात कितनी है, क्या मैं 10,000 के लिए अभी कैपेबल हूं? अगर हाँ आप हो, आपके अंदर से आवाज आती है कि हाँ मैं हूं, तो आप 10,000 का टारगेट रख सकते हैं। लेकिन अगर आपको लॉस हो गया तो इसका मतलब आप अभी कैपेबल नहीं है, आपको अभी लर्निंग करनी है, ध्यान देना है, अच्छे तरीके से सीखना है। लेकिन अगर आप सोचोगे कि मुझे 1000 ही चाहिए फिलहाल तो, और मैं अभी सीखूँगा, तो 1000 आपको मिल जाएँगे। लेकिन अगर आप कहोगे कि मुझे 10,000 चाहिए, मिल तो जाएँगे 10,000, बड़ी बात नहीं है मार्केट में, लेकिन आपको एक बार तुक्के से मिल गया तो फिर आप और ज्यादा बड़े ट्रेडर बन जाओगे। उस कंडीशन में फिर आप और बड़ा टारगेट बना लोगे कि आज 15,000 कमाऊँगा, कल 10,000 कमाया था, आज 15,000 कमाऊँगा। तो अब वो 15,000 के चक्कर में 10,000 का प्रॉफिट भी अगर उसको हो रहा होगा तो वो 10,000 को नहीं देखेगा, वो तो 15,000 चाहिए उसको। तो वो भी 15,000 भी नहीं आएगा, वो 10,000 भी नहीं आएगा, और उसका 10,000 का लॉस और हो जाएगा। तो ये साइकोलॉजी आपको नहीं रखनी है अगर आपको मार्केट में कामयाब होना है तो। पता चल रहा है ना आपको जो मैं आपको सिखाना चाह रहा हूं।
समझ रहे होंगे एक्यूरेट बाय। देखो <laughs> Stock Market है, एक्यूरेट कुछ भी नहीं होता, लेकिन कुल मिलाकर सही हो जाता है, कुल मिलाकर सही हो जाता है। हंड्रेड परसेंट शेयर मार्केट में सही तो कोई कुछ बता ही नहीं सकता, ठीक है ना। हाँ, थोड़ा बहुत सही हो जाता है, ठीक है ना। तो इतना सोचकर चलना है, हंड्रेड परसेंट अगर कोई बोल रहा है, मैं भी बोल रहा हूं, तो इसका मतलब मुझे कुछ पता नहीं है, मैं फ्रॉड कर रहा हूं, ऐसा है। हंड्रेड परसेंट गारंटी वही देता है जो आज के दिन फ्रॉड करता है, क्योंकि शेयर मार्केट में हंड्रेड परसेंट कुछ नहीं है, ठीक है ना। इतना आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना। तो ये चीजें समझकर आपको चलनी है। एंड अगर आप option trading का, मैं आपके लिए एक, मैं आपको बत-, बताना चाहता था, अगर आप option trading का कोर्स चाहते हैं, और ये कोर्स कोई ऐसा वैसा कोर्स नहीं होगा, बहुत भयंकर तरीके से मैं आपको सिखाने वाला हूं एंड काफी चीजें आपको सीखने को मिलेगी। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए कोर्स बनाऊं, अच्छा एडवांस, मतलब बिल्कुल जीरो से और एडवांस तक हर एक चीज आपको सिखाऊं, कोई भी चीज ना छोड़ूं, ऑपरेटर कैसे मार्केट को चलाते हैं, हम ऑपरेटर के साथ कैसे trading कर सकते हैं, हमें पता कैसे चल सकता है कि ऑपरेटर क्या सोच रहा है, मार्केट को किस तरफ ले जाना चाहता है, सारी चीजें अगर आप चाहते हैं तो आप कमेंट करके मुझे बताइए कि option trading के कोर्स आप चाहते हैं या नहीं, क्योंकि आपको वो नॉलेज मिलेगी जो शायद ही आपने, अब देखो नॉलेज आपको जो मिलेगी वो क्या पता आपने पहले कभी सीख रखी हो, लेकिन आप उसका सही से इस्तेमाल करना नहीं जानते हो, या फिर उस नॉलेज जो आपने एजुकेशन ली है उसकी आप एक्यूरेसी ना जानते हो, उसकी वैल्यू आप ना समझते हो। जो एजुकेशन होगी वो घूम फिर कर ही आएगी। देखो कोई भी इंसान भाई देखो trading में कोई घुसता है और वो जीरो से स्टार्ट करता है तो वो सीखता है, एक दूसरे से ही सीखता है, कोई ऊपर से तो सीख के नहीं आता है, लेकिन वो फिर अपनी लैंग्वेज में उस चीज को अलग तरीके से सिखाने की कोशिश करता है, जिसकी वजह से काफी ज्यादा ट्रेडर सीख जाते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। तो मैं कोशिश करूंगा, अगर आप बोलोगे, अगर आपकी इच्छा है तो मैं आपके लिए कोर्स बना दूंगा, लेकिन उस कोर्स की कुछ फीस रहने वाली है जो कि आपको पे करनी पड़ेगी, क्योंकि अगर आप पैसा दोगे तो आप मन लगाकर सीखोगे भी, आप मन लगाकर हर एक चीज करोगे, हर एक चीज करने वाले हो अगर आप पैसा दोगे। ज्यादा पैसा नहीं देना है, जितना आप डेली का लॉस करते हो, हजार का, पंद्रह सौ का, बस इतना ही, इससे ज्यादा नहीं, ठीक है ना। लेकिन वो नॉलेज मिलेगी आपको जो शायद आपको दस दस हजार रुपए में <laughs> कहीं ना मिले। ऐसी नॉलेज आपको मैं देने की कोशिश जरूर करूंगा अगर आप बोलोगे। लेकिन ये कोर्स इतनी जल्दी आपके सामने नहीं आने वाला है, क्योंकि इसमें मुझे बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, काफी टाइम लग सकता है। आज से ही मैं आपको बोल रहा हूं, अगर आप बोलोगे तो मैं काम को कंटिन्यू करूंगा, ठीक है ना। सो, आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ काफ़ी कुछ चीज़ें आपको सीखने को मिली होगी। आप मेरे ट्रेड विद Balram Chouhan को फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर मैं डेली एनालिसिस मार्केट की कि कल मार्केट क्या कर सकता है सारी वीडियो अपलोड करता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ट्रेड विद बलराम यूट्यूब पर सर्च कर सकते हो और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प मतलब मदद करता हूँ आपको trading में आगे बढ़ाने के लिए, और आप मेरी मदद करते हो क्योंकि मैं आपको जब जब सिखाता हूँ तो मैं भी सीखता हूँ, तो मुझे अच्छा लगता है। सो वीडियो देखने, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सो जय श्री कृष्णा सभी को, bye bye, tata, see you. और जरूर बताइएगा मुझे, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है।